प्रदेश के मुख्या से मिलकर उन्हें धन्यवाद देने के लिए पिछले तीन साल से इंतजार कर रही ठीकरी तहसेल की सिवानी गुपता का सपना मंगलवार साम पूरा हुआ सियम के इंदोर आने के सूचना के बाद सिवानी ने तीन दिनों में अपने हाथों से जैकट बना कर तयार कर उन्हें गिफ्ट की सिवराज ने भी सिवानी के सर पर हाथ रख कर उसके काम को सराहा और उससे कहा कि बस इस तरह से आगे बढ़ती रहो जब भी मौका मिला मैं बढ़वानी मिलने आऊंगा बड़वानी जिले के ठीकरी की रहने वाली सिवानी हर्षित गुपता ने बताया कि इन दोर से पढ़ाई करने के बाद 2016 में उन्होंने मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना से 5 लाख का लोन लिया जिससे उन्होंने एक बुटिक डाला ग्रामीड परिवेस होने के कारण सुरुवात में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा सुरुवाती दोर में सिवानी ने तीन महिलाओं की मदद से बुटिंग सेंटर सुरू किया जिसके बाद आजवे बढ़वानी धावनोट ठीकरी और खरगाउन में खुद का बुटिक संचालित कर रही है और 20 स्यधिक महिलाओं को रोजगार दे रही है बकौल सिवानी बढ़वानी तहसियल का ठीकरी बहुत छोटा गाउं है आबादी महज 30,000 की आसपास है पिता और भाई किसान है मैं इंदोर से गाउं पहुँची तो सबसे पहले मुझे अपना रोजगार सुरू करने के लिए लोन की जरूरत थी जिसके बाद मैंने मुख्यमंद्री सुरोजगार योजना के माध्यम से 5,000,000 का लोनली और वर्स 2016 में 15,000 की चार सिलाई मसीन से अपना काम सुरू किया सिवानी का कहना था कि इंदोर से फैसन डियानर का कोस करने के बाद वो चाहती तो इंदोर में अपना काम सुरू कर सकती थी लेकिन उड़ों ने गाउं की महिलाओं को सरोजगार के लिए प्रेरित करने की सोच के साथ काम सुरू किया सुरू के एक साल तक कोई भी ग्राहग बुटिक पर नहीं आया लेकिन पिता ने हिम्मत दिलाई और मैंने अपने बुटिक की प्रदर्सनी लगाना सुरू की अब तक मैं 250 से अधिक तक प्रदर्सनी लगा चुकी हूँ सिवानी जब इंदोर से पढ़ाई पूरी करके ठीकरी पहुची थी तो वो महज 22 साल की थी लेकिन अपने होसलों और साथ सालों की महनत से आज भी तीन बुटिक की मालकीन है अब सिवानी का लक्ष है कि वो जल 250 से अधिक कारी गरी को रोजगार दे और एक बड़ी फैक्टरी खुले सिवानी की साधी 22 अपरल 2022 को बढ़वाने के रहने वाले हरसित से हुई पती भी इस काम में पूरा सहयोग कर रहे हैं सिवानी अपने बुटिक में बने हुई डिजाइन अब देश में रही है अमेरिका पेरी सहित लंदन में भी भीज रही है पूरा हैंड वर्क किया हुआ है इस पे आरी वर्क हैंड वर्क किया हुआ है पहले पुरा ट्रेस किया, देन उस पे वर्क किया है